दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC MTS syllabus 2021 के बारे में। आप सभी को पता होगा कि SSC MTS का जो नोटिफिकेशन है 2021 के लिए वो आउट हो चुका है अभी कुछ ही दिन पहले, ठीक है। और आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि SSC MTS का सिलेबस क्या रहेगा, एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा, कितने पेपर आपको देने होंगे, किन किन सब्जेक्ट से क्वेश्चंस पूछे आएंगे और किन किन टॉपिक्स से क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछे आएंगे। ये सभी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से क्लियर करेंगे। अगर आप ये सभी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, डेफिनेटली आपको इस वीडियो से बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो मेरा नाम है प्रदीप मौर्य, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel right info club, जहां पर आपको मिलती है राइट इन्फॉर्मेशन, राइट गाइडेंस। चलिए आज के इस ज़बरदस्त वीडियो की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं सिलेबस 2021 के बारे में। चलिए अब हम बात करते हैं कि SSC MTS का सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है। उससे पहले आपको बता दें कि SSC MTS का फुल फॉर्म क्या होता है। SSC MTS का फुल फॉर्म होता है staff selection commission multitasking staff. इस एग्ज़ाम को एसएससी यानी कि कर्मचारी चयन आयोग कंडक्ट कराती है। इसमें सबसे पहले आपको पेपर वन देना होगा, जो कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, यानी कि सीबीटी होता है। इसमें आपको मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, यानी कि एमसीक्यू क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं किसमें, पेपर वन में। अगर आप इसे क्लियर कर लेते हैं तब आपको पेपर टू देना होता है, जो कि डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होता है, यानी कि इसमें आपको लिखना होता है, राइट। अगर आप इसे भी क्लियर कर लेते हैं देन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और फिर आपका सिलेक्शन हो जाता है। तो ये होता है selection process in SSC MTS। चलिए आपको बताते हैं कि पेपर वन में किस किस सब्जेक्ट से क्वेश्चंस पूछे आते हैं और कितने क्वेश्चन पूछे आते हैं और कितने मार्क्स के होते हैं, राइट। तो इसमें जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से 25 क्वेश्चंस पूछे आते हैं और 25 मार्क्स के होते हैं। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से 25 क्वेश्चंस 25 मार्क्स। जनरल इंग्लिश से 25 क्वेश्चंस और 25 मार्क्स के पूछे आते हैं, राइट। और जनरल अवेयरनेस से 25 क्वेश्चंस पूछे आते हैं और 25 मार्क्स के होते हैं। तो इस तरीके से total number of questions equal to 100, total number of marks equal to 100, यानी कि कुल प्रश्न कितने होंगे, 100 होंगे, और कुल अंक कितने होंगे, 100 होंगे, राइट। अगर हम बात करें टाइम की तो इसमें आपको 90 मिनट्स मिलते हैं, यानी कि 90 मिनट मिलते हैं पेपर को हल करने के लिए, यानी कि 1.5 आवर आपको मिलते हैं पेपर को सॉल्व करने के लिए, राइट। चलिए अब हम बात करते हैं कि इसका सिलेबस क्या होता है, यानी कि किस सब्जेक्ट में किस किस टॉपिक से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि सिलेबस इसका क्या होगा, राइट। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग की।
तो इसमें आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे number one number and alphabetical series, उसके बाद coding decoding, analogy, odd one out, syllogism, direction sense, ranking, और इसमें नॉन वर्बल से paper folding and cutting, mirror image और एम्बेडेड और complete the image counting figure, right. तो इस टॉपिक से क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। इसके अलावा blood relations, matrix, mathematical calculations, words order according to dictionary, right. तो इन सभी टॉपिक से क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड की। तो इसमें नंबर सिस्टम से और percentage, average, time and work, profit and loss, ratio, mixture and alligation, time, speed, distance. Next C I and S I, उसके बाद आता है geometry, mensuration, trigonometry, D I, algebra, right. इन सभी टॉपिक से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर हम बात करते हैं इंग्लिश लैंग्वेज की, तो इसमें spot the error, fill in the blanks, synonyms and antonyms, spelling और detecting misspelled words, idioms and phrases, one word substitution, improvement of sentences, comprehension passage, right. तो इन सभी टॉपिक से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं जनरल अवेयरनेस की, ठीक है। तो इसमें आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे एग्जाम में, राइट। तो ये तो रही पेपर वन की बात। अब बात करते हैं डिस्क्रिप्टिव पेपर की, यानी कि पेपर टू की, ठीक है। तो इसमें आपको शॉर्ट ऐसे लिखना होगा या फिर आपको लेटर लिखना होगा। लेटर आप इंग्लिश में लिख सकते हैं या फिर हिंदी में लिख सकते हैं, राइट। मार्क्स की बात करें तो ये आपका फिफ्टी मार्क्स का होगा और इसको लिखने के लिए आपको थर्टी मिनट्स मिलेंगे, यानी कि तीस मिनट आपको दिए जाएंगे इस पेपर को हल करने के लिए, इसको लिखने के लिए, राइट। तो ये होता है एग्जामिनेशन का पैटर्न एंड सिलेबस। तो ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आप सभी को कैसी लगी, हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए राइट इन्फो क्लब को, जहां पर आपको मिलती है राइट इन्फॉर्मेशन, राइट गाइडेंस। ऐसे ही most important most informative videos देखने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक ज़रूर कीजिएगा, जिससे आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी और आप सभी वीडियोस को देख पाएंगे। इस वीडियो को देखने के लिए गाइस आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।